Let's make non-fried less oil corn आप पे बहुत इजी होते हैं और बहुत यमी भी होते हैं तो इसके लिए हमने सबसे पहले लिए है corn जिनको हमने अच्छे से बॉयल करने के लिए रख दिया है एक पतीले में बॉयल होने के बाद हम इनको सेपरेट कर लेंगे पानी में से और अब हम इनके कारनल्स निकाल लेंगे सारे कारनल्स निकालने के बाद हमने उनको पीस लिया और मैंने लिया है थोड़ा सा अमेरिकन कॉर्ण उसको भी हमने boil कर लिया था उसमें add करीं कुछ vegetable जैसे कि capsicum, onion, हरी मिर्ची, धनिया, नमक, जीरा, हींग, और अगर आप चाहें तो beet, carrot add कर सकते हैं, हमने add किया है चावल का आटा, बेसन और मैंने दोनों दो-दो चमच लिया था फिर हमने सारी चीज़ें mix करने के बाद थोड़ा सा add किया है baking soda और उसमें add किया lemon juice एक चीज और इनको आप बच्चों को भी खिला सकते हैं, इसमें से मिर्ची हटा के तो चलिए बना लीजे और मैंने चटनी की रेसिपी तो कल शेयर की ही थी आपके साथ में तो उसको बना लीजे और खाये गर्मा गरम कॉन आप पे मौसम तो बहुत बहतरीन लाजवाब है तो इसका लुफ्त उठाइए याम याम याम